झारखंड से आई आकांक्षा कुमारी से, जो हिंदी भाषा में राजेंद्र प्रसाद पर अपने विचार प्रस्तुत।
सादगी, सरलता एवं ऊंच विचारों के प्रकाशमणि असाधारण प्रतिभावान डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को हम सभी का आभार है, हम सभी का सम्मान है। जोहार। जंगलों का प्रदेश कहे जाने वाले राज्य झारखंड का प्रतिनिधित्व करते हुए और नेहरू युवा केंद्र लोहरदगा का आभार व्यक्त करते हुए मैं आकांक्षा कुमारी डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के कुछ स्मृतियों संग उपस्थित हूँ। कहते हैं, प्रत्येक चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती। इसी प्रकार एक साधारण सा दिखने वाला व्यक्ति में कितना असाधारण व्यक्तित्व छुपा है, इसका अंदाज़ा हम नहीं लगा सकते। स्वतंत्र भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इस बात का जीता जागता उदाहरण है। तीन दिसंबर अठारह सौ चौरासी को बिहार के जीरादेई में एक ऐसे नायक का जन्म हुआ जिन्होंने भारत को उस वक्त संभाला जब बंटवारे से लहूलुहान था सारा मुल्क। नहीं था हर हाथ में रोटी, नहीं था हर हाथ में काम, ना कल था ना कारखाना। उस दौर का भारत नहीं था इतना आसान। उस दौर में, उस वक्त में भारत को मिला एक ऐसा मुखिया जिसने अपने कंधों पर भारत का बोझ उठाकर आयातिक भारत को निर्यातिक भारत के रूप में स्थापित किया। न सिर्फ स्वतंत्रता के पश्चात अपितु स्वतंत्रता के पूर्व उन्होंने महात्मा गांधी के साथ मिलकर असहयोग, नमक तथा भारत छोड़ो जैसे आंदोलन कर अपनी भारत माता को स्वतंत्र कराकर भीमराव अंबेडकर के साथ मिलकर एक ऐसा संविधान का निर्माण करते हैं कि आज अगर पूरा विश्व भी एक राष्ट्र बनने को आए तो हमारा भारतीय संविधान पूरे विश्व का संविधान होगा। उन्नीस सौ सत्तावन में जब राष्ट्रपति का दूसरा चुनाव आता है तब डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद काफ़ी वृद्ध थे एवं दमे जैसे बीमारी से ग्रसित थे। इसके बाद भी उन्होंने कहा, अगर देश की जनता और देश का संगठन चाहता है मैं दूसरा टर्म भी संवैधानिक पद के रूप में बढ़ाऊं तो मैं तैयार हूं, और वो दूसरे बार भी पूर्ण बहुमत से हमारे राष्ट्रपति के रूप में नियुक्त होते हैं। इनके देश के प्रति ईमानदारी, लगन को देखते हुए भारत सरकार ने इन्हें देश का सर्वोच्च पुरस्कार भारत रत्न से सम्मानित किया और उन्होंने कभी भी अपने पद का उपयोग अपने निजी जीवन के लिए नहीं किया। बारह मई उन्नीस सौ बासठ को वो सेवानिवृत्त होते हैं और तेरह मई उन्नीस सौ बासठ को वो राष्ट्रपति के सारे सोनों शौकत छोड़ बिहार के सदाकत आश्रम चले जाते हैं। सितंबर में जब उनकी धर्मपत्नी माँ राजवंशी का निधन होता है और अक्टूबर में वो माँ राजवंशी के सारे गहने India China war security fund में समर्पित कर देते हैं। ऐसे थे हमारे देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। मुझे लगता है विश्व में वो मात्र एक ऐसे विद्यार्थी थे जिनके उत्तर पुस्तिका पर एक परीक्षक ने लिखा, examine is better than examiner, अर्थात परीक्षार्थी परीक्षक से बेहतर है। Thank you. Bharat माता की जय। Thank you.